स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आर कर स्टडी यूट्यूब चैनल पे। इससे पिछले वाले वीडियो में हम सभी ने सिंपल गुना को निकालना सीखे थे, जिसमें एक अंकों की गुना, दो अंकों की गुना, दो से अधिक अंकों की गुना को निकालना हम लोगों ने सीखा था। आज की इस वीडियो के माध्यम से आप दशमलव का गुना कैसे निकालते हैं इसके बारे में अध्ययन करने वाले हैं। यानी एक एक हम लोग बेसिक पॉइंट को जानेंगे जहां से दशमलव के गुना को बड़े ही आसानी से हम लोग निकालते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हम लोग जानते हैं दशमलव का गुना कैसे किया जाता है, दशमलव का गुना कैसे निकाला जाता है, एकदम सही तरीके से, एकदम बेसिक तरीके से। ठीक है, तो चलिए इसके लिए हम एक दो क्वेश्चन को लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पर। जैसे आपके सामने यहाँ पर क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन प्रेजेंट है। इसमें क्या है कि दो दशमलव तीन को गुना करना है तीन से। आपको इस तरह से भी क्वेश्चन लिखे मिल सकते हैं या फिर इस तरह से भी क्वेश्चन आपको लिखे मिल सकते हैं। ठीक है, तो आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। इसी को हम लोग इस तरह से भी लिख करके गुना करेंगे तो ज़्यादा आसानी होगी। हालांकि आप यहाँ से भी कर सकते हैं, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। ठीक है, तो चलिए देखिए यहाँ पर जब इसका आप गुना निकालिएगा तो इसमें क्या करना है कि हम लोग जब गुना निकालेंगे इसको तो अभी जो दशमलव है इसको हम लोग भूल जाएंगे कि अभी हम लोग को ये नहीं ध्यान में रखना है कि दशमलव है भी कि नहीं भी। अभी हम लोग बिना दशमलव के ही इसको गुना कर देंगे, जैसे गुना हम लोगों ने पिछले वीडियो में करना सीखा है। तो चलिए दशमलव को ध्यान से हटा लीजिए और इसको आप लोग गुना कीजिए। तो क्या होगा कि तीन को तीन से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा नौ, और तीन को दो से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा छः। अब देखिए बात ये आती है कि अब तो हम लोग दशमलव का गुना कर रहे थे, ये तो सिंपल गुना है। फिर यहाँ पर अब आप लोगों को ध्यान में रखना है दशमलव का, कि दशमलव अब हम लोग कहाँ पे बैठाएंगे। तो चलिए ध्यान दीजिए कि दशमलव यहाँ पर देखिएगा तो दशमलव यहाँ पे है, तो दशमलव से पहले काउंट कीजिए इस साइड में कितने अंक है, इस साइड में काउंट करना है, इधर कितना भी हो उससे मतलब नहीं है, इस साइड में कितना अंक है इसको काउंट कीजिए। ठीक है, इस साइड में तो आप पाएंगे कि एक अंकों के बाद दशमलव है। क्या है कि एक अंकों के बाद दशमलव है। तो आप यहाँ पर जो आपका गुणनफल आया है उसमें इधर से गिनिए, एक अंक के बाद यहाँ पर दशमलव डाल दीजिए, यही आपका आंसर हो जाएगा कुछ इस तरह से। ठीक है, अभी आपको सिंपल लगा, लेकिन चलिए मैं थोड़ा सा और एक दो एग्जांपल मैं आपको बताऊंगा, फिर आप लोग इसको अच्छे से समझ जाइएगा। दूसरा एग्जांपल मैं आपको दिखा रहा हूं। यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर ऊपर में तीन अंक दिया गया है, नीचे में एक ही अंक है। इसको भी अभी हम लोग भूल जाएंगे कि दशमलव कहाँ पे है नहीं है, सीधा छोड़ दीजिए उसको। हम लोग पहले गुणा स्टार्ट करते हैं। तीन को तीन से करेंगे कितना हो जाएगा हमारा नौ हो जाएगा। चार को तीन से करेंगे कितना हो जाएगा हमारा बारह, बारह का सिर्फ दो लिखेंगे, एक रहेगा हमारे हाथ में। फिर तीन को दो से करेंगे ये हो जाएगा छः, और वो हाथ वाला एक यहाँ पर कितने आ जाएंगे सात हो जाएंगे। अब ध्यान दीजिए कि दशमलव कितने अंकों के बाद है। देखिए नीचे में तो दशमलव है ही नहीं, तो नीचे वाला बात ही खत्म हो गया। ऊपर में देखिए दो अंकों के बाद दशमलव है, यानी तीन और चार के बाद दशमलव है, इधर से गिनेंगे। ठीक है, यानी कि दो अंकों के बाद दशमलव है, तो हम लोग का जो गुना करके गुणनफल आया है उसमें दो अंकों के बाद इस साइड से दो अंकों के बाद दशमलव को डाल दीजिए, यानी नौ और दो के बाद यहाँ पर क्या है दशमलव को डाल दीजिए आप, आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, यानी कि जितने अंकों के बाद दशमलव रहती है उतने अंकों के बाद आप गुणनफल में दशमलव को डाल डाल दीजिए, आपका आंसर वहां पे सही हो जाएंगे। ठीक है, चलिए एक दो एग्जाम्पल और हम लोग लेते हैं। अभी तक तो हमने देखा कि केवल ऊपर में दशमलव था, अब यहाँ पर देखिए कि ऊपर और नीचे दोनों दशमलव आ गए। अब कैसे हल करना है इसको, चलिए इसमें भी बहुत सिंपल है। इसमें भी आपको कोई भी दशमलव को शुरू में ध्यान में रखना ही नहीं है। सिंपली आप ऐसे गुणा कीजिए जैसे आप यहाँ पर मान सकते हैं कि तेईस है और ये तेरह है, इस तरह से गुणा कीजिए, दशमलव को भूल जाइए। क्या होगा, पहला गुणा तीन को तीन से करेंगे नौ हो जाएगा, फिर तीन को दो से करेंगे हमारा छः हो जाएगा, फिर एक से तीन को करना है तो ये हमारा यहाँ पर तीन हो जाएगा, फिर एक को दो से करेंगे हमारा कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, फिर आपस में इन सबों को जोड़ देंगे, नौ का नौ रह जाएगा, छः तीन को जोड़ेंगे नौ हो जाएगा, और दो को जोड़े किसी से जोड़ना ही नहीं है तो ये हमारा दो का दो ही रह जाएगा। अब यहाँ पर फिर बातें आती है कि दशमलव अब कितने अंकों के बाद दें, चूँकि हमारा ऊपर में देखिएगा तो एक अंकों के बाद यहाँ पर दशमलव है, ठीक है, लेकिन एक अंकों के बाद तो हम लोग दशमलव देंगे नहीं। क्यों? क्योंकि नीचे में भी यहाँ पर हम लोगों का दशमलव है, तो ऊपर में एक अंक और नीचे में भी एक अंक है, यानी कि कुल मिलाकर के दो अंकों के बाद क्या है, दशमलव पड़ेगी। तो एक और दो दोनों को गिन लीजिए और दो अंकों के बाद यहाँ पर दशमलव डाल दीजिए, यानी कि हम लोग कहाँ पे दशमलव देंगे तो नौ नौ के बाद हम लोग दशमलव देंगे। कहने का मतलब कि दो दशमलव नौ नौ इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से हम लोग दशमलव का गुणा निकालेंगे बहुत ही ईजी ढंग से। चलिए यहाँ पर थोड़ा सा और इसका डिफिकल्टी लेवल को थोड़ा सा और हाई करते हैं। इस बार हम लोगों ने तीन अंकों की गुणा लिया है और वो भी दशमलव वाला। अब देखिए इसका क्या होगा और कितना सही आंसर हम लोगों को आने वाला है। चलिए पहले सीधा हम लोग वही करेंगे, इसमें भी दशमलव को ध्यान में रखना ही नहीं है। पहले गुणा करेंगे तीन अंकों की, तीन को तीन से करेंगे नौ हो जाएगा, चार को तीन से करेंगे बारह का दो हो जाएगा, हाथ में एक है, तीन को दो से करेंगे छः और एक सात हो जाएगा, तीन को दो से करेंगे हमारा यहाँ पे छः हो जाएगा, ठीक है। फिर तीन को ये वाले तीन से इसको करना है, तीन तिया नौ हो जाएंगे। फिर यहाँ पर तीन को चार से करेंगे बारह के दो हो जाएंगे, हाथ में हमारा एक है। फिर यहाँ पर तीन को दो से करेंगे छः हो जाएंगे, हाथ में हमारा एक था वो यहाँ पर सात हो जाएंगे। फिर यहाँ पर तीन को दो से करेंगे कितना हो जाएंगे हमारे छः हो जाएंगे। फिर अब ये दो वाले से करेंगे तीन को कितने हो जाएंगे छः, फिर दो को चार से करना है कितने हो जाएंगे आठ, फिर दो को दो से करना है कितने हो जाएंगे चार, फिर दो को दो से करना है कितने हो जाएंगे चार। अब सबों को आपस में क्या करना है जोड़ देना है, नौ के नौ रह जाएंगे, नौ दो ग्यारह के एक हो जाएंगे, हाथ में हमारे एक है। फिर इसको जब आप जोड़िएगा तो छः दो आठ सात पंद्रह एक सोलह हो जाएंगे, और वहाँ पर छः दो आठ सात पंद्रह और हाथ में वो एक था इसलिए यहाँ पर कितने हो जाएंगे वो जोड़ के हमारा यहाँ पे सोलह हो जाएंगे, हाथ में फिर अभी एक है हमारे पास, आठ सात पंद्रह छः इक्कीस, वो हाथ वाला एक बाईस हो जाएंगे, हाथ में अभी हमारे दो बचे, ठीक है, या बाईस वाला तो छः चार दस और वो दो यानी कि हमारा बारह, हाथ में फिर अभी एक है तो चार में एक जोड़ देंगे कितने हो जाएंगे हमारे पाँच हो जाएंगे। तो ये हम लोगों ने सिंपल गुना कर लिया, लेकिन अब हमें बात आती है दशमलव कहाँ पे बैठाएंगे, तो चलिए उस पर थोड़ा सा गौर कीजिए। ऊपर में काउंट कीजिए कि कितने अंकों के बाद दशमलव है, तो एक दो तीन, तीन अंकों के बाद ऊपर में दशमलव है, और नीचे में कितने अंकों के बाद दशमलव है एक और दो, यानी कि ऊपर में तीन है और नीचे में दो है, कुल मिलाकर के कितने अंकों के बाद दशमलव है तो पाँच अंकों के बाद।
अब हमें जो गुणनफल प्राप्त हुआ है उसमें पाँच अंकों को छोड़ दीजिए और उसके बाद दशमलव डाल दीजिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच अंकों को छोड़ दिया हम लोगों ने और इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर दशमलव को डाल दिया, यानी कि हम लोग दशमलव जो देंगे वह देंगे यहाँ पर और इसका जो सही आंसर होगा वह होगा पाँच दशमलव दो दो छः एक नौ। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग दशमलव का गुणा बनाएंगे। अगर मान लीजिए इसमें यहाँ पर दस अंक रहता और यहाँ भी नीचे भी पाँच अंक रहता तो हम लोग पंद्रह अंक के बाद दशमलव देते, एक ही रहता तो एक ही अंक के बाद दशमलव दे देते। तो इस तरह से हम लोग दशमलव की गुणा बनाते हैं। बहुत से लोगों के मन में बहुत सारी बातें कन्फ्यूजन को लेकर के थी कि दशमलव का गुणा कितना भारी है, कैसे बनाएंगे, ये वो बहुत सारी बातें थी। लेकिन I hope कि आपको ये वीडियो देखने के बाद आपको दशमलव का गुणा बनाना बहुत ही आसान लगा होगा और आज के बाद दशमलव के गुणा बहुत ही आसानी से आप लोग बना लीजिएगा। ठीक है, अगर आप लोगों को समझ में आ गई है तो एक सवाल मैं आपके लिए यहाँ पर भी रख दे रहा हूँ, इसको बना करके आप लोग कमेंट के माध्यम से हमें आंसर जरूर दे दीजिएगा। ठीक है, तो वो जो आपका सवाल है वो आपके सवाल कुछ इस तरह से है, इसको आप बनाइएगा और कमेंट के माध्यम से हमें आंसर जरूर सूचित कर दीजिएगा कि आपका क्या आंसर है, आपका ये जो आपने बनाया इसका कितना आंसर आया है। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही था। मुझे उम्मीद है कि आपको यह दशमलव का गुणा निकालना बहुत ही आसान लगा होगा और ईजिली आप लोग समझ भी गए होंगे। किसी तरह की समस्या है तो आप लोग आप हमें कमेंट के माध्यम से सूचित जरूर करेंगे। अगर वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो ये बातें भी आप हमें फीडबैक के माध्यम से बताना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल वाले आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह के रोचक और यूज़फुल और उपयोगी वीडियो मैं जब कभी भी अपलोड करूं तब उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो इस वीडियो में बस इतना ही था, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए हमारे चैनल RKR STUDY को। धन्यवाद।